उस रात तेज हवा चल रही थी, मानों कुछ कह रही थी, एक अजीब सा शोर था, शायद मौसम ही कुछ और था, मैं बालकनी में घूम रहा था, कुछ नजर नहीं आ रहा था, मगर मैं कुछ घूर रहा था, अचानक मेरे फोन की घंटी बजी, और एक जानी पहचानी आवाज ने मेरे काणों में दस्तक दी, कि चल घूमने चलते हैं, और अपने उसी अड़े पे मिलते हैं, कुछ देर के लिए दिल और दिमाग आपस में लड़ रहे थे, और अब क्या करना है मुझसे कह रहे थे, उसे कैसे मना कर पाता, जो मेरा मीत है, फिर सोचा की चलते हैं, डर क कि आगे जीत है, मा से बोला कि खाना बाहर खाऊंगा, ताला मत लगाना, थोड़ी देर से आऊंगा, मौसम खराब है बाहर, मा समझा रही थी, बहुत भी गड़ गया है तू, यह चिला रही थी, छट पर तो बस तेज आंधी थी, मेच आया, तब तक कुछ बूंदा बंद भागते फिटे लोग घरों को आ रहे थे, और हमावारा घूमने जा रहे थे, लग रहा था कि मानुसाजिश चल रही है, और मा के गुस्य की तरह बारिश भी बढ़ रही है, बरसात की वो रात थी, और बाइक दुकान के पास थी, मन में कुछ करने की जीनी थी, और हाथ मे एपिफिस थी, बारिश से बचने को लोग आ रहे थे, कुछ आपस में बतिया रहे थे, अरे थोड़ी देर और रुप जाती बारिश, कहते हुए सिगरेट अपनी सुलगा रहे थे, कुछ सोचते सोचते, फोन निकाला मैंने हाथ पोचते पोचते, फोन मिला कर देखा मौस कितना मस्त है, उधर से आवाज आई, डाइट लंबर अभी विस्त है, कभी कभी बहुचार ऐसे आ रही थी, मानों हवा और गूंध आपस में रेस लगा रही थी, अंकल ने पूचा कुछ परिशान न चला रहे हो, इस बारिश में कहीं बाहर जा रहे हो, मैंने बोला हाँ, दूसरा वाला भी आ रहा है, फिलहाल तो फोन बिजी बता रहा है, अंकल पाने मिले का, एक आवाज पीछे से आई, सुनकर जिसे हमने अपने गर्दन घुमाई, बारिश से भीके, बालों से टपकता पानी, कह रहा था मानो हजारों कहानी, ठंड से जो उसके होट खाप रह रहे थे, उस जैसे सुभा पत्तों पे रखे जा रहे थे, उसके गालों पे बून ऐसी ही नजरा रहे थे, उसकी गहरी मीली आंके कितनी मनमुहक है, तभी अंकल ने बोला, हाँ बेटा, पानी की बोतल है, उस आवाज से मेरा ध्यान तूट गया था, लगा मानो एक सपना च बारिस का शोड था, गाड़िया भी आ जा रही थी, पर ना जाने क्यों इतनी आवाज में भी, उसके पानी पीने की आवाज आ रही थी, अचानक से मेरी नजर उसके चेहरे पटिक गई थी, मानो मेरी सारी शर्म कुछ पल के लिए बिक गई थी, मुझे परिशान कर रहा थ जाने वो कैसा शोड था, ध्यान दिया तो पता चला, सालवो मेरा ही फोन था, बिना नंबर देखे, फोन रिसीव कर, जब मैंने अपने कानूं से लगाया, दोसी तरफ से मेरा दोस्त चिलाया, पूछने लगा, इतनी देर से फोन क्यों नहीं उठा रहा हूं, फिर बोला, थोड़ी देर रुक मैं भी आ रहा हूं, फोन काट कर देखा, लोक ले रहे मजे हैं, तब या वाज आई, एक्सक्यूस में कितने बजे हैं, सिर उठा कर देखा, कि ये कौन सवाली है, देखा त यूँ, आपका मवाइल टाइम नहीं बताता, या फिर आपको देखना नहीं आता, एक बार को तो एगो हट कर दिया, हमने भी फोन ओपन कर सामने कर दिया, ओ, आठ बज गए, कब रुकेगी बारिश, कब मैं घर जाओंगी, ऐसी बारिश में तो मैं फूरी भीग जाओंग हेलो, आप मुझसे कुछ कह रही हो, अरे नहीं, आप कुछ परिशान लग रही हो, हाँ, एक तो बारिश उपर से फोन ओफ है, समय का ही तो सारा दोश है, रात में जायने कैसे हालात होंगे, और घर वाले भी तो परिशान होंगे, अपने कुछ हालात समझा दूँ, आप फ मेरा फोन ओफ है, और थोड़ा सेज बोलिए, यहां बहुत शोर है, बारिश से पानी जगे जगे भर रहात है, और हाँ रवाई खा लेना आठ बज रहा है, हाँ बापा टाइम जादा हो गया है, और भाई क्या खा कर सो गया है, अपने घर आकर उसे कैसे सताओंगी, और ब मुझे किसी का वेट है, थोड़ी गुस्टे से, ऐसे मौसम में घर से बाहर, क्या लगता है, कि आज दिवाली है, या आप घर से खाली है, अब मेरे मन में ये विचार चल रहा था, कि मेरे खाली होने से इस पे क्या फर्क पल रहा था, मैंने फिर थोड़ी दभी आवाज मे तीसरे दिन, मैं और बंटी यहां समय बिताते हैं, वही बंटी जिसका मुझे इंतजार है, जो इस बारिश में घुमने को तियार है, क्या बात है, दो दोस्त बारिश में घुमने जा रहे हैं, और हाँ, क्या चाय आप पिला रहे हैं, हाँ, क्यों नहीं, कौन से बड़ी ब और इस सर्द रात में इसी की तो आस है अंकल दो कप चाय बना देना और संग समोसे के देना यह कहकर फिर से नजर उस पर गई जहां फिर से मेरी नजर टिक गई उसकी अपने हातों से चहरे को सुखाने की तैयारी थी लेकिन ऐसा हो ना सका क्योंकि कुछ गीले बालों की मकार भी थी जैसे जैसे उसके हाथ चहरे को सुखा रहे थे वैसे वैसे उसके बाल फिर चहरे पर आ रहे थे यह देखते हुए उसने मुझे देख लिया था और फिर उसे देख मैंने अपनी नजरों को फिर लिया था यहलो बेटा समोसा और चाय मैंने बोला मौतर मजरा इधर जाने क्यों मैं अब नजरे नहीं मिला रहा था और धिरे-धिरे समासा खा रहा था बारिश में भूमने जाते हूँ लगता तो नहीं इतना शर्माते हो अगर आपको इतना ही शर्माना है तो मागकोर मुझे कुछ नहीं खाना है किया कहते हुए वो हस पड़ी और शायद मुझे हिम्मत ने ली अरे नहीं आपको क्यों लगा कि मुझे शरमा रही है और चाय पीलो ये ठंडी हुए जा रही है समोसो संग कौन से चटने लोगी और मैं पूछूंगा क्या तभी कुछ कहोगी पिर एक एक तर वो सब बताने लगी और थोड़ा थोड़ा हज़ जमाने लगी एक एक शब्द में उसका सुन रहा था और सब को एक माला में बुन रहा था बताया उसने के करती वो मनमानी है और हांती पीका की दिवानी है और भाई का नाम हर्श है, सलमान उसका क्रश है मैं उसकी बातों से खिसता जा रहा था मानो उसने एक जाल पैला दिया था और मैं उसमें फंसता जा रहा था तभी रिंग ने मेरा ध्यान बटकाया और किलस्ते हुए मैंने फोन उठाया भाई सोरी मैं नहीं आ पाऊंगा बटाई प्रोमिस मैं तुझे कल पीजा खिलाऊंगा क्या हुआ, आपका दोस्त आ गया अब आपको जाना पड़ेगा और ये समोसा मुझे अकेले खाना पड़ेगा नहीं वो नहीं आएगा सो मैं थोड़ी तेर और रुक जाऊंगा फिर वापस घर चला जाऊंगा फिर एक बार वो कड़ी से कड़ी जोड़ने लगी और बिना रुके बोलने लगी बारी-बारी कहानी कह रही थी और खुद पर हस रही थी फिर अन्नो नमबर से कॉल आई और अपनी नजरे मैंने फोनों पर टिकाई उसमें पूचा की कौन है शायद आपके पापा का फोन है यह सुनकर उसने फोन ले लिया और हाँ कहकर फोन रिसीव किया कुछ देर के बाद फोन कट गया था और सन्नाटा पसर गया था उसकी खमोशी मानो कुछ कह रही थी और आंकों से आंसू की धारा बह रही थी